So guys WWDC 2024 खतम हो चुका है बहुत सारी चीजे उसमें लाँच होई iOS 18 लाँच हुआ and Vision OS लाँच होई तो बहुत सारी चीजे उसमें लाँच हुई है आज की वीडियो में बात करने वाला है iOS 18 में क्या-क्या नए नए फीचर्स आपको देखने में लाँच है इस बहुत सारी चीजे आपको iOS 18 में मिलता है if you are iOS user then it's a big thing for you कि iOS 18 में बहुतरीन फीचर्स आ गया है चले गाइस सब कुछ आपको समझाते है डिस्पले से स्टार्ट करते हैं यहांपे अलग-अलग वाल पेपल सापको चेंज करने का उप्सिंडेश प्लेस कर सकते हैं अब को पूरा दिखना चाहिए तो अब अलग-अलग apps को icons को अलग-अलग shift कर सकते हैं, corners में shift कर सकते हैं, नीचे shift कर सकते हैं, वो सारी चीज़ें आप customize कर सकते हैं, जो कि यह अच्छी चीज़ है, and अगर आप वो icons के color change करने, apps के color change करने, it's also available in iOS 18, जीस तरह से आप colors चाते हैं, जो भी color आप चाते हैं, सारे apps के icons को second is control center, control center में बहुत सारी चीज़ें आप control कर सकते हैं, अलग-अलग music options अलग कर सकते हैं, and इस बार आप separate भी कर सकते हैं, जीसे कि आप नीचे करेंगे, तो आपको control center देखने मिलता है, जो normal control center होता, फिर उसके बाद आप music में आप से अलग change कर सकते हैं, दूसरी customization कर सकते हैं इस बार control center में, तो वो सारी चीज़ें और आपको बहतर देखने मिलेगी, आपको नया icons आपको control center में लगाना है, तो वो आप कर सकते हैं, वो control center को भी आप customize कर सकते हैं, अच्छी तरीके से वो भी आप use कर सकते हैं, in iOS 18 में, third is a privacy, yes, privacy में हर बार आपको iOS में कुछ देखने मिलना है, जैसे कि lock and app का option देखने मिलता है, जैसे कि कोई किसी को भी आप phone देते हैं, तो आप का वो आप open न कर पाया है, तो लॉक एन एप का option देखने मिलता है, अगर उस app को क्लिक करेगा, तो उसमें आपका password मांगेगा, फिर face ID मांगेगा, उसके बिना वो app use नहीं कर प सकते हैं, जो भी आप दूसरे को नहीं दिखाना चाहते हैं, वो आप apps को hide कर सकते हैं, तो वो चीजें options भी इस में देखने को अभी मिल नहीं है, and I think Android अगरा में साइची है, it's not a big deal, now many things are changes in a message option, so yes, message option में आप को देखने मिलता है, tap backs का option देखने मिलता है, जिसमें आप react क कर सकते हैं, तो message के option में बहुत साज चीजें इस बार customization की गई है, and iOS 18 में ये features आपको यहां पर देखने मिलेगा, tap backs का option, दूसरा आपको मिलेगा text effect का, जो कि personally मुझे बहुत इच्छा लगा, तो आप इसमें कर सकते हैं, कि आप कोई भी message करते हैं, and उसको थोड़ा सापो highlight देखने मिलते Android में होगा, या फिर iOS में अभी तक यह सारी चीजे नहीं थी, iOS 18 में और बहतरीन option यह देखने मिलता, text effect का, जो कि मुझे बहतर लगा, आपको भी मजाएगा, इस चीज को करने में, and इस बार, mails में भी अच्छे option देखने मिलता है, organize करने का option, आपको social media पर कोई message आते हैं, वो आपको देखने मिल जाएगा, प्रमोसन मिल जाएगा, कोई आपको company का कोई promotion वगर आता है, वो चीज़े आपको यह पर देखने मिल जाएगी, and primary में जो भी आपको आते हैं, primary में मिल जाएगा, and all messages का अलग होगा, तो mails में भी अलग-अलग customization रह देखने मिलेंगे, जो भी नाम से होंगे, वो आपको देखने मिल जाएगे, roads सारी आपको देखने मिल जाएगे, streets आपको देखने मिल जाएगे, तो yes, details और बहतर हो जाएगी, इस बार iOS 18 के maps option, and yes, एक नई चीज़े आपको देखने मिलते, wallet, tap to cash option देखने मिलता, जिसमें नहीं देना है, and अगर आप cash करना चाते हैं, आप transactions करना चाते हैं, this is the best feature, आपको tap to cash option देखने मिल जाएगा, इस बार iOS 18 में, yes, for gamers, आपको एक और feature देखने मिल जाए, gaming mode का option देखने मिलता, frame rate बगरा, और जदा बहतर देखने में लगा, if you want to play games in iOS, तो आपको अच्छे features आपको gaming mode में भी इस बार iOS 18 में मिल रहा है, and now जो हम बहुत ज्यादा यूज़ करते हैं, photos का app, क्योंकि हम phones करीते हैं, iPhone करीते हैं, photo बहुत जदा खीचते हैं, and click करते हैं, जिसमें बहुत जदा photos हमारी हो जाती है, अब आपको यहाँ पर देखने मिल जाएगा, redesign का option देख देखने मिल जाएगे, recent days जो आप photos क्लिक की है, वो आपको लग मिल जाएगी, अलग-अलग locations पर आप कहां गये हैं, वो भी है, वो देखके अलग-अलग अपने इसाप से वो set कर देगा, जैसे कि आप कहीं Mumbai गया है, तो वहां की photos में देखने मिल जाएगा, अगर आप कहीं यह चीज़ें Android में भी है, अलग-अलग location को देखके, वो अपने हिसाब से आपके photos को customize कर देता है, बहुत सारे Android OS में देखने को यह मिलता है, but in this iOS 18 में भी आपको यह देखने मिल जाएगे, तो यह सारे features ने जो इस बार iOS 18 में देखने को मिल लाए, सब कुछ मैंने आपको मैंने आपको explain कर दिया किस तरीके के आपको अलग-अलग नए-नए features देखने को मिल जाएंगे, इस बार iOS 18 में, आपको इस में से कौन से सबसे बहतर लगे, सबसे अच्छे लगे, comments box में ज़रू बताईगा, and I hope की वीडियो आपको पसंदाई होगी, अगर वीडियो पसंद माद